हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ झारखंड की फेमस स्ट्रीट फूड gulgule और ghugni. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये बन जाती है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। तो, तो सबसे पहले हम सूखे मटर भिगो कर रखेंगे। ये मैंने रात भर भिगो कर रखा था। फिर उसके बाद इन सबको हम कुकर में डालेंगे और इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे और इसमें आधा चम्मच हम नमक डालेंगे और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सबको हम चार से पाँच सीटी आने तक उबाल लेंगे। तो ये हमने उबाल लिया है। अब हम एक पैन में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और उसमें दो हरी मिर्चें डाल देंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे और आधा टुकड़ा प्याज को पतले टुकड़ों में काट कर इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच हम हींग डालेंगे और दो चम्मच के करीब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से थोड़ी देर के लिए चला लेंगे। उसके बाद हम सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम हल्दी का पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। और मसालों को अच्छे से पका लेंगे। तो मसालों के पकने के बाद अब हम इसमें ये जो मटर हमने उबाले थे वो डाल देंगे। और ये डालने के बाद मटर का जो पानी था उसे भी सारे डाल देंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो पहले भी हमने इसमें नमक डाला था, तो ध्यान से डालिएगा नमक। और फिर इसमें हम उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे और ये हमारी ghugni तैयार है। अब हम gulgule तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम एक बाउल में दो कप गेहूँ का आटा ले लेंगे और फिर हम इसमें आधा कप चीनी डालेंगे और फिर हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह का बैटर हमें बना लेना है। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हो गई है। अब हम इन सबको फ्राई कर लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो इस तरह से हम हाथों की सहायता से इसके गोले बना लेंगे। तो इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे।
तो ये अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इन सबको टिश्यू पेपर में निकाल लेते हैं। तो ये हमारे gulgule तैयार है। अब मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ ये कितने फ्लफ़ी बनकर तैयार हुए हैं। अब हम इसके ऊपर से घुगनी डालेंगे और फिर ऊपर से कद्दूकस किया हुआ गाजर और प्याज डाल देंगे और ये हमारी gulgule और घुगनी बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.